नमस्कार दोस्तों, Sharma ji Ki Rasoi में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज मैं फिर से आपको गोटा लगाकर डिजाइनर ब्लाउज बनाना बताने वाली हूँ। देखिए कितनी फिनिशिंग से लगाया है हमने इसे, और नीचे भी किनारे पर भी लगाया है, और बिल्कुल बहुत ही बढ़िया हमारा बिल्कुल राजस्थानी स्टाइल वाला ब्लाउज बनकर तैयार हुआ है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। देखिए स्लीव्स पर मैंने किस तरह से गोटा लगाया है। एक सेंटर में थोड़ा क्रॉस क्रॉस कर कर ही मैंने ये गोटा लगाया है। काफी फिनिशिंग का बहुत ही अच्छा लगता है यह ब्लाउज पहनने पर। और हम इसे कोई भी प्लेन साड़ी के ऊपर पहन सकते हैं या फिर चुनरी वाली साड़ी पर पहन सकते हैं, लहरिया वाली साड़ी पर, येलो लहरिया पर हम ये रेड वाला ब्लाउज पहन सकते हैं, ग्रीन लहरिया की साड़ी पर हम इसे पहन सकते हैं। तो चलिए आज मैं आपको पूरा प्रॉपर ब्लाउज कैसे बनाते हैं, कैसे गोटा लगाएंगे वह बताने वाली हूँ। तो आप इसी तरह से मेरे चैनल पर बने रहे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए ये ग्रीन वाला भी ब्लाउज बनाया है मैंने, इसमें एक ही बारीक किनार लगाई है मैंने और नीचे जिगजैग वाला गोटा लगाया है, बिल्कुल सिंपल वाला थोड़ा सा गोटा लगाकर इसे तैयार किया है। मैंने पिंक कलर के लहरिया के ऊपर यह ब्लाउज पहनने के लिए बनाया है। बहुत अच्छा लगता है यह ब्लाउज पहनने के बाद भी और बहुत ज़्यादा अच्छा लुक देता है, राजस्थानी लुक दे रहा है ये और बहुत ही ज़्यादा पसंद किए जाते हैं गोटा वर्क के ब्लाउज राजस्थान में। तो चलिए अब हम बनाते हैं ब्लाउज। ब्लाउज को मैंने पहले कटिंग कर लिया है देखिए, और ब्लाउज को मैंने अस्तर इस तरह से साइड में सिलाई लगाकर चिपका लिया है ताकि अब ये ब्लाउज और अस्तर एक ही जगह बना रहे। और जितनी बाहर हमने ये स्लीव्स काटी है उतना ही मैंने पेपर भी काट लिया है। और देखिए सेंटर का निशान लगा लिया है मैंने, सेंटर से इस तरह से हम लगाएंगे। आप पहले अगर आपके पास स्केल हो तो आप उससे निशान बना ले पहले, और फिर उसके बाद में यह लगाए आप गोटा। और ये सेंटर के निशान में मैं लेकर फिर इस तरह से क्रॉस लगाने वाली हूँ। तो स्लीव जितनी माप की है अस्तर पहले लगा लिया है मैंने, और अब मैं चलिए हम, हम गोटा लगाएंगे। तो इतना ही मैंने पेपर भी काट लिया है नाप का। तो अब ये बारीक वाली गोटा लगाने, बारीक वाला गोटा लगाने वाली हूँ मैं, इस तरह से क्रॉस में लगाऊंगी मैं स्लीव्स में। और देखिए ये मैंने पीछे की बैक साइड में भी लगाया है, और अब मैं नीचे ये किनार लगाने वाली हूँ पहले। तो पहले मैं जो ब्लाउज के नीचे की जो किनार है उसे पहले फोल्ड कर लेने वाली हूँ। ये वाली भी किनार है मेरे पास, पर मैं ये पूरा प्रॉपर जो जिगजैग बीजिया जिसे कहा जाता है वह लगाने वाली हूँ, वह थोड़ा अच्छा लगने वाला है। या फिर आप इसी तरह से प्लेन भी लगा सकते हैं। देखिए अब मैं पहले मैंने नीचे का फोल्डर पूरा नीचे का पोर्शन मोड़ कर, कर तैयार कर लिया है, और अब इस तरह से मैं एक गोटे की किनार और ऊपर गोटा रखकर इसे बना लूंगी। स्लीव्स के नीचे अभी भी मेरे आ, पेपर लगा हुआ है, पेपर को हम बाद में निकालने वाले हैं। हम जब अब इस तरह से हम ये जो चौड़ी हमारी गोटे की पट्टी है, इसे बीजिया और चौड़ी पट्टी को हम इस बाई पर स्लीव्स के ऊपर लगा लेने वाले हैं। देखिए किनार को बिल्कुल बराबर सेट करें, हल्के हल्के हाथों से सिलाई लगाएँ, बहुत ज्यादा जल्दी मोटर बिल्कुल भी ना चलाए सिलाई मशीन की। और इसी तरह से धीरे धीरे हमें यह करके इस गोटे की पट्टी को भी सिलाई लगा लेना है। हाथों को पूरा प्रेस करते हुए हाथ से इस पट्टी को पूरा प्रेस कर कर रखें ताकि इधर उधर ना सरके, क्योंकि यह पट्टी जो चौड़ी होती है गोटे की बहुत जल्दी स्लिप हो जाती है। तो मैं हाथों से इसी तरह से दबा कर रखूंगी इसे और हल्के हल्के हाथ से सिलाई मारूंगी। देखिए मशीन को मोटर लगी हुई है पर फिर भी मैं धीरे धीरे ही सिलाई मशीन को चला रही हूँ ताकि फिनिशिंग बढ़िया आए। चार नंबर की सिलाई से हमें इसे सिलाई मारना है और क्योंकि जब हम दूसरी सिलाई मारेंगे इसके ऊपर तो उसके अंदर बिल्कुल भी सल ना आए, इस बात का खास तौर पर ध्यान रखना है। नीचे पूरा पेपर लगा हुआ है हमारे स्लीव्स के नीचे। अब हम बाद में धीरे धीरे इस पेपर को भी निकाल लेने वाले हैं। इसी तरह से मशीन को हमें चलाना चाहिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो तुरंत मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। देखिए कितना बढ़िया लग चुका है। अब मैं इस गोटे की जो पट्टी है इसकी दूसरी दूसरी साइड भी हम अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। इसके लिए हमें पहले वाली सिलाई जब लगाई थी तो बहुत ही आराम आराम से लगाई थी कि दूसरी जब हम सिलाई लगाएंगे तो बिल्कुल भी सल नहीं आने चाहिए। एक हाथों से हम इस पट्टी को इसी तरह से प्रेस कर कर रखेंगे और धीरे धीरे ही मशीन हमें चलानी चाहिए ताकि दूसरी बार पट्टी लगाने, दूसरी साइड में जब पट्टी पे सिलाई लगाए तो कोई भी सल ना आए। तो हम जब छोटी छोटी बातों का इस तरह से ध्यान रखते हैं तो हमारा जो भी काम हम करते हैं बेहतर तरीके से हमारा काम होता है। और बिल्कुल बहुत ही बेहतर फिनिशिंग के साथ लगाया हमारा ये गोटा। देखिए पूरी स्लीव्स बनकर तैयार हो गई है हमारी ये। नीचे पेपर पूरा लगा हुआ है। अब हम धीरे धीरे पेपर को भी हटा लेने वाले हैं। चलिए अब पीछे की बैक साइड हम तैयार कर लेंगे। गोटा हमने लगा लिया है, सेंटर में से इसी तरह से मैंने टर्न कर कर लगाया है। और अब मैं जो नीचे का पोर्शन है इसे थोड़ा सा हल्का फोल्ड कर लेने वाली हूँ ताकि इसके ऊपर भी मैं जो गोटे की पट्टी लगाने वाली हूँ तो यह अंदर आ, सिलाई लगा लूंगी इस नीचे से और इसे थोड़ा ताकि अंदर प्रेस हो जाए और ऊपर से हम गोटे की पट्टी लगाएंगे इस तरह से। यह भी गोटे की पट्टी थोड़ी चौड़ी है तो हमें जिस तरह से स्लीव्स में लगाई है उसी तरह से ध्यान रखकर हमें इसे दो सिलाई लगाकर इसे पैक कर देना चाहिए ताकि यह अच्छे से चिपकी रहे। देखिए अब स्लीव्स हमारी भी बनकर तैयार हो गई है, बैक साइड भी बनकर तैयार हो गई है। अब पूरा ब्लाउज सिल लेंगे हम। उसके पहले हम ये पेपर को निकाल देंगे। देखिए ध्यान से कितना बेहतर तरीके से निकल जाता है, पर इसे बिल्कुल भी खींचतान कर कर ना निकाले पेपर को, हल्के हल्के हाथों से प्रेस कर कर ही हम इसे थोड़ा थोड़ा कर कर ही निकालना चाहिए हमें।
बहुत ही आसानी से निकल जाता है ये पेपर। देखिए, एक बार इस साइड से निकल जाए तो दूसरी साइड बहुत ही आसान होता है निकालना। ध्यान रहे, क्योंकि हमने चार नंबर की सिलाई से गोटा लगाया है तो सिलाई भी थोड़ी मोटी है तो बिल्कुल भी खींचता ना हो। इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए। और इसी तरह से पूरा पेपर निकाल देंगे हम और पूरा ब्लाउज को सिलकर तैयार कर लेंगे। कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताइए। और मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। इसी तरह से बैक साइड भी हमें पूरा बैक साइड का भी पेपर हमें निकाल देना है। दोनों स्लीव्स का पेपर देखिए मैंने निकाल दिया है। अब मैं आजू बाजू से फिनिशिंग से काट लूँगी इसे और जो हल्का हल्का पेपर लगा हुआ है उसे भी मैं थोड़ा थोड़ा कर कर अच्छे से ध्यान से निकाल देने वाली हूँ। कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। थोड़ा सा गीला होने पर भी बहुत आसानी से यह पेपर निकल जाता है। तो हमें कोई ज़्यादा टेंशन लेने की भी आवश्यकता नहीं होती है। अब हम इस ब्लाउज की जो स्लीव्स है इसे साइड से कोने कोने से अच्छे से फिनिशिंग करेंगे पहले, सबसे पहले। उसके बाद में सिएंगे हम इसे, क्योंकि पहले फिनिशिंग होगी तभी वो दिखने में अच्छा दिखने वाला है। सभी पोर्शन के हम पेपर इस तरह से निकाल लेंगे। एक बार पेपर जब हम एक सिलाई में से निकल जाता है तो तुरंत दूसरी सिलाई में से भी निकल जाता है। तो इसी तरह से प्रॉपर पेपर लगाकर पीछे मैंने बताया था आपको कुर्ती की जो स्लीव्स बनाई थी, उस पर मैंने आपको बताया था सिंगल गोटा कैसा लगाता है। तो उसी तरह से लगाए, चार नंबर की सिलाई से लगाए और इसी तरह से और मैं आपके लिए बेहतर वीडियोस लेकर आती रहूँगी इसी तरह के। तो देखिए, अब ये पूरी एक स्लीव्स का मैंने पूरा पेपर निकाल लिया है, दूसरी स्लीव्स का भी पेपर निकाल लिया है और ये बैक साइड का पेपर है जो कि मैं निकाल ले रही हूँ। बहुत आसानी से लगाया जाता है गोटा अगर हम नीचे पेपर रखकर सिलाई लगाए तो बहुत आसानी से लग जाता है। अब ये आजू बाजू की पूरी मैं फिनिशिंग कर लेने वाली हूँ। ब्लाउज का जो बैक साइड है और जो स्लीव्स मैंने तैयार की है, उनकी सब आजू बाजू से पूरी काट कर फिनिशिंग कर लेने वाली हूँ, क्योंकि थोड़ा थोड़ा आधा आधा इंची गोटा एक्स्ट्रा लिया है। अब की बार थोड़ा वीडियो डालने के लिए लेट हो गई हूँ मैं, क्योंकि वायरल इन्फेक्शन की वजह से बहुत ही ज़्यादा तबीयत खराब हो गई थी। देखिए, अब ये मैंने सभी फिनिशिंग कर दिए हैं और उसके बाद में हम सिलाई लगाएँगे और पूरा ब्लाउज सिल लेंगे हम। देखिए कितना बेहतर गोटा लगकर तैयार हुआ है और पहनने के बाद बहुत ही बेहतर लुक आता है इसका। कहीं बिल्कुल भी बाजार में मिलते नहीं है इस तरह के ब्लाउज, तो हम क्यों ना घर पर ही बनाए जाए हमें, और जो साड़ी के लिए जो मैचिंग चाहिए हम वो कलर बना सकते हैं।
मैं अक्सर लाल, रेड, येलो, ग्रीन इसी तरह के बनाती हूँ ताकि बहुत सी लहरिया की साड़ी पर कंट्रास्ट ब्लाउज में चल जाता है। तो मैंने ये पिंक साड़ी के ऊपर एक ग्रीन वाला ब्लाउज बनाया है पिंक लहरिया के ऊपर, और हम उसके ऊपर रेड भी ब्लाउज पहन सकते हैं। देखिए सभी पूरे ब्लाउज की काट कर फिनिशिंग कर ली है और अब मैं ब्लाउज को सिलकर तैयार कर लेने वाली हूँ। देखिए कितने बेहतर लग रही है हमारी ये स्लीव्स, बहुत ही ज़्यादा बेहतर लग रही है और बहुत ज़्यादा फिनिशिंग से बनाया गया है इसे। और देखिए बैक साइड भी पूरी तैयार हो गई है हमारी। तो कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो? ब्लाउज भी पूरा सिलकर तैयार हो गया है। तो कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताइएगा। आप भी एक बार ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा और इसी तरह से बेहतर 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 से बेहतर वीडियोस मैं आपके लिए लाने की कोशिश ज़रूर करती रहूँगी। स्लीव्स भी बहुत अच्छी बनकर तैयार हुई है।